तो दोस्तों आज की इस वीडियो पे मैं आपको इंटरब्रीडिंग के बारे में बताऊंगा। अब जिसको इंटरब्रीडिंग के बारे में नहीं पता है उसको वीडियो के स्टार्टिंग पे मैं आपको एक एक्सप्लेनेशन दे देता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा। जो betta fish थाईलैंड से इंपोर्ट होके आता है उसका क्वालिटी बहुत ही लाजवाब होता है, मगर हमारे इंडिया में कोई भी ब्रीडर दोस्तों वो जैसा क्वालिटी ला नहीं पाता है। वो ब्रीडिंग करते करते दोस्तों जो betta fish ब्रीड होके उसके पास बड़ा होता है वो धीरे धीरे लोकल क्वालिटी का आ जाता है। उसका टेल जो है वो बहुत ही छोटा होता है या फिर शेप उतना अच्छा आ नहीं पाता है। वो दोस्तों इंटर ब्रीडिंग के वजह से ही है। अब किस तरीके से दोस्तों आप अपना betta fish का जो क्वालिटी है थाईलैंड जैसा क्वालिटी ला पाओगे वो आज की इस वीडियो में बताऊंगा। वो बताते बताते दोस्तों आप लोगों को INBREEDING यानी कि इंटर ब्रीडिंग, उसी के साथ साथ line breeding, cross breeding, cross breeding का भी दो अलग अलग पैच रहे। क्रॉस ब्रीडिंग में दोस्तों इंटर क्रॉस ब्रीडिंग होता है, आउटर क्रॉस ब्रीडिंग होता है। तो वो सब कुछ दोस्तों इस वीडियो में आपको समझाऊंगा। आप लोगों को जो भी चीज़ें समझना है वो वीडियो को पूरा देखो, आप लोगों का पूरा ए टू जेड जितना भी डाउट है वो क्लियर हो जाएगा। और हाँ दोस्तों, इस वीडियो पे सौ लाइक का टारगेट है, सौ लाइक का टारगेट कंप्लीट करवा देना। और जो लोग मेरे चैनल पे नए हो वो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी तरीके का यूनिक वीडियो जो कि यूट्यूब पे पहले किसी ने अपलोड नहीं किया है उसी तरीके का वीडियो मैं अपने चैनल पे लाता हूँ। तो इसी तरीके का यूनिक वीडियो अगर देखना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रख देना। तो चलिए दोस्तों सीधा इस वीडियो को शुरू कर देते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको INBREEDING या फिर इंटरब्रीडिंग के बारे में समझा देता हूँ, उसके बाद आपको मैं समझाऊंगा बाकी का जो ब्रीडिंग मेथड है। तो जितना भी ब्रीडिंग मेथड मैं आपको समझाऊंगा दोस्तों सभी मैं आपको betta fish के ऊपर एक्सप्लेन करूंगा। तो देखिए सबसे पहले आपको मैं INBREEDING समझा देता हूँ। समझिए दोस्तों आपके पास एक सुपर रेड ओ एच एम का पेयर है, जो मेल है उसका कलर भी रेड है और जो फीमेल है उसका कलर भी रेड है। आपने वो दोनों betta fish में ब्रीडिंग करवाया। ब्रीडिंग करवाने के बाद दोस्तों आपके पास सौ बच्चा हो गया। सौ बच्चों में से पचास मेल पचास फीमेल निकला। मैं सपोज समझ रहा हूँ पचास मेल पचास फीमेल निकला है। आपके पास फीमेल मेल कम ज़्यादा भी हो सकता है, मैं सिर्फ समझाने के लिए बोल रहा हूँ पचास मेल निकला है पचास फीमेल निकला है। वही पचास मेल और फीमेल में से अगर थोड़ा सा मछली लेके अगर आप फिर से ब्रीडिंग करवाते हो तो ही उसे INBREEDING बोला जाता है। सीधी भाषा में आपके पास जो एक बैच का मेल फीमेल निकला है उसी के अंदर अगर ब्रीडिंग करवाओगे तो उसको INBREEDING या फिर इंटरब्रीडिंग बोला जाता है। अगर दोस्तों इस तरीके से आप ब्रीडिंग करवाते हो इसका एक प्लस पॉइंट भी है, उससे बहुत बड़ा एक माइनस पॉइंट है। तो दोस्तों प्लस पॉइंट पहले आपको मैं बता देता हूँ, उसके बाद माइनस पॉइंट बताऊँगा। तो इसका दोस्तों प्लस पॉइंट क्या है, इस तरीके से अगर आप ब्रीडिंग करवाओगे तो क्वालिटी मेंटेन रहता है। अगर आपने सुपर रेड के साथ सुपर रेड ब्रीडिंग करवाया है तो जितना भी बच्चा निकलेगा सब सब सुपर रेड ही निकलेगा। मगर दोस्तों सबसे बड़ा एक नेगेटिव पॉइंट यही है, इस तरीके से ब्रीडिंग करवाने पे जो बच्चा निकलेगा दोस्तों वो बहुत ही वीक होगा, मतलब कमज़ोर होगा। किसी भी तरीके का बीमारी के चपेट में जल्दी से आ जाएगा, ज़्यादा लॉन्ग जिएगा नहीं, मतलब उसका जो लाइफ स्पैन है, सीधी भाषा में उसका जो आयु है वो कम होगा। नॉर्मली एक betta fish तीन साल तक जीता है।
नॉर्मली एक अच्छे से रखोगे तो तीन साल तक जी जाएगा। मगर इंटरब्रीडिंग से अगर जो betta fish पैदा हुआ है वो दो साल डेढ़ साल तक जिएगा। ऊपर से जो उसका फिन है उसमें भी थोड़ा बहुत दिक्कत आ सकता है। कभी कभार दोस्तों ऐसा भी हो सकता है betta fish का जो पीठ है, पीठ का हिस्सा टेढ़ा पैदा हो सकता है। कुछ कुछ betta fish एक आँख से अंधा पैदा हो सकता है, या फिर कोई कोई betta fish में दोस्तों ऐसा भी होता है कि एक साइड का फिन लॉन्ग हो गया है, उस दूसरा साइड का जो फिन है वो छोटा है। कुछ कुछ का टेल ज़्यादा हो जाता है, या फिर कुछ कुछ का दोस्तों नीचे का साइड का फिन जो है वो ज़्यादा हो जाता है। मतलब सीधी भाषा में बोला जाए तो गलत तरीके का इधर उधर का चीज़ें हो जाता है betta fish में। मगर दोस्तों उसका जो क्वालिटी या फिर कलर है वो सेम ही रहता है। अगर आपने रेड के साथ रेड ब्रीडिंग करवाया था, उसी के साथ इंटर ब्रीडिंग हुआ था, तो सारा का सारा बच्चा रेड पैदा होगा, मगर थोड़ा सा वीक पैदा हो सकता है। और दोस्तों ऐसे बात नहीं है कि हर टाइम पे वीक पैदा होगा। जो लोग betta fish का कंपटीशन में लेके जाता है ना, ज़्यादातर betta fish जो है वो INBREEDING का ही betta fish होता है। वो betta fish वीक नहीं होता है दोस्तों। क्यों वीक नहीं होता है? क्योंकि INBREEDING अगर आप ध्यान से करोगे तो अच्छा खासा क्वालिटी का मछली आप ले पाओगे। तो किस तरीके से दोस्तों आप अच्छा खासा क्वालिटी का मछली ले पाओगे वो वीडियो में आगे बताऊंगा। सबसे पहले मैंने आपको INBREEDING समझा दिया, अब दोस्तों आपको लाइन ब्रीडिंग समझा देता हूँ। अब दोस्तों लाइन ब्रीडिंग क्या है? लाइन ब्रीडिंग भी एक तरीके का INBREEDING है। अब दोस्तों INBREEDING और लाइन ब्रीडिंग में एक तरीके का डिफरेंस है। पहले लाइन ब्रीडिंग क्या है वो आपको समझा देता हूँ, उसके बाद आपको समझाऊंगा डिफरेंस क्या है। देखिए दोस्तों आपके पास पहले से मैं बोल रहा हूँ, पहले जैसे कि मैंने बोला सुपर रेड, उसी तरीके का समझ लीजिए सुपर रेड का एक पेयर है आपके पास। उस वो सुपर रेड के साथ आपने ब्रीडिंग करवाया, ब्रीडिंग करवाने पे आपके पास समझिए फिर से सौ बच्चा हुआ है। तो सौ बच्चों में से दोस्तों कुछ फीमेल निकलेगा, कुछ मेल निकलेगा। जो फीमेल निकला है वो फीमेल को लेके फिर से आप लोग अगर उसी मेल के साथ ब्रीडिंग करवाओगे जिससे वो बच्चा निकला है, मतलब उसी के फादर से अगर आप फिर से ब्रीडिंग करवा दोगे तो उसको लाइन ब्रीडिंग बोला जाता है। अब दोस्तों लाइन ब्रीडिंग ये है और इंटर ब्रीडिंग मैंने बोला था कि जो मेल फीमेल निकलेगा उसी बच्चों में से ब्रीडिंग करवाने के लिए, तो वो था इंटर ब्रीडिंग, और जो फादर के साथ ब्रीडिंग करवाओगे उसको लाइन ब्रीडिंग बोला जाता है। तो लाइन ब्रीडिंग और इंटर ब्रीडिंग में दोस्तों एक तरीके का डिफरेंस है। इंटर ब्रीडिंग से क्वालिटी अच्छा आता है मगर जेनेटिक्स जो है वो ख़राब हो जाता है, मछली बहुत ही वीक पैदा होता है। मगर लाइन ब्रीडिंग से दोस्तों होता क्या है, लाइन ब्रीडिंग से INBREEDING के मुकाबले थोड़ा सा जेनेटिक्स अच्छा रहता है, मछली थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग पैदा होता है। मगर दोस्तों नॉर्मली मछली जो है वो थोड़ा बहुत वीक ही पैदा होता है। ये सब ब्रीडिंग से क्वालिटी तो अच्छा आ जाता है, मतलब मछली थोड़ा सा वीक हो जाता है। क्वालिटी के पीछे भागोगे तो INBREEDING करवाओ, मगर INBREEDING दोस्तों कभी कभार ऐसा भी होता है पूरा का पूरा बैच ही ख़राब हो जाता है। मतलब बहुत बार दोस्तों मेरे साथ भी ऐसा हुआ है, पहले मैं INBREEDING करवाता था तब दोस्तों क्या होता था, मैं ब्रीडिंग पे बैठाया, ब्रीडिंग पे मेल और फीमेल ने अच्छा खासा अंडा मतलब दे दिया, मेल बबल नेस्ट पे अंडों को रख रहा है। मगर दोस्तों जब बच्चा फ्रीली स्विम करना सीखेगा उसी के बाद दोस्तों दो तीन दिन के अंदर बच्चा बिना कोई रीज़न के वजह से मर रहा है। तो दोस्तों ये होता है वीक बच्चा, इतना वीक होता है वो बच्चा कि वो खा भी नहीं पाता है। कुछ कुछ बच्चों में जैसे कि बोला पीठ टेढ़ा हुआ पैदा होगा, एक आँख से अंधा हो सकता है। कुछ कुछ बच्चों में दोस्तों उससे भी ज़्यादा दिक्कत आ जाता है, पेट में दिक्कत आ सकता है, इंटेस्टाइन वगैरह ठीक से बना नहीं होगा, तो वो सब दिक्कत की वजह से दोस्तों वो बच्चा तीन चार दिन से ज़्यादा जी नहीं पाता है, वो मर जाता है। तो inBREEDING अगर करवाते हो दोस्तों सोच समझ के करवाओ, मैं कभी भी रिकमेंड नहीं करूँगा inBREEDING करवाना। अगर दोस्तों आपको क्वालिटी लाना है तो आप थोड़ा ज़्यादा पैसा खर्चा करो, खर्चा करके एक फार्म से मेल लीजिए और दूसरा फार्म से फीमेल लीजिए। अगर कोई मतलब आपका ट्रस्टेड जो शॉपकीपर है या फिर ट्रस्टेड फार्मर है उससे मछली ले रहे हो तो ऐसा बोलिए कि मेरे को एक मेल दीजिए और दूसरा कलर का फीमेल दीजिए, तो दोस्तों inBREEDING होने का चांस बहुत ही कम हो जाएगा। betta fish में ऐसा होता है कि एक मेल से एक फीमेल से ब्रीडिंग करवाओगे तो बहुत सारे कलर का बच्चा निकलता है, मगर दोस्तों एक कलर का बच्चा लोगे तो ज़्यादा से ज़्यादा चांस रहेगा कि वो एक मेल एक फीमेल का बच्चा है। तो मैं बोलूँगा दो अलग-अलग कलर का betta fish का मेल फीमेल लीजिए। अब यहाँ पे दोस्तों जो लोग वीडियो देख रहे हो उनके एक मज़े की बात बोल देता हूँ, अगर दो अलग-अलग कलर का betta fish का मेल और फीमेल लेते हो, लाइक रेड कलर का मेल वाइट कलर का फीमेल, तो दोस्तों वो ब्रीडिंग अच्छे से कर लेगा, क्योंकि betta fish अपना जो कलर है वो दूसरे मछली में देखना बहुत ही मतलब नापसंद करता है, गुस्से में आ जाता है। अपना शरीर का कलर अगर दूसरे मछली में देखता है तो गुस्से में आ जाता है। तो एक ही कलर का betta fish अगर आप लोग ब्रीडिंग पे बैठा होगे रेड के साथ रेड, तो ज़्यादा चांस है कि वो एक दूसरे के ऊपर अटैक करेगा, फाइट करेगा। मैं इसीलिए दोस्तों हमेशा दो, दो अलग-अलग कलर का betta fish breeding पे बैठाता हूँ, ताकि वो लोग फाइट ना करे, मेरा ब्रीडिंग भी अच्छे से हो जाए और जो बच्चा निकलेगा वो भी स्ट्रॉन्ग निकलेगा। तो यही दोस्तों आपको बताना था। तो दोस्तों आप बात करते हैं क्रॉस ब्रीडिंग के बारे में। अब दोस्तों क्रॉस ब्रीडिंग का मतलब बहुत सारे लोग जानते हैं कि एक स्पीसीज़ के साथ दूसरे स्पीसीज़ का ब्रीडिंग करवाने को ही क्रॉस ब्रीडिंग बोला जाता है। अब दोस्तों मैं आपको एग्जांपल देकर समझा देता हूँ। समझ लीजिए आपके पास एक ओ एच एम का मेल है, उसके साथ क्राउन टेल का एक फीमेल का आपने ब्रीडिंग करवा दिया, उसको क्रॉस ब्रीडिंग बोला जाता है। अब दोस्तों ये था आउटर क्रॉस ब्रीडिंग। मैंने ये जो क्राउन टेल और मून टेल के साथ आपको एक्सप्लेनेशन दिया वो आउटर क्रॉस ब्रीडिंग था। अब दोस्तों इंटर क्रॉस ब्रीडिंग भी होता है। इंटर क्रॉस ब्रीडिंग का मतलब है ओ एच एम के साथ ओ एच एम ही ब्रीडिंग होगा, मगर एक अलग-अलग जनरेशन का होगा। समझिए, आपको मैं फिर से एक्सप्लेनेशन दिखा के दे दिखा देता हूँ, क्योंकि दोस्तों मैं आपको सब कुछ एक्सप्लेन करके बता रहा हूँ। तो देखिए दोस्तों आपके पास समझिए चार मेल है, चार फीमेल है। आ, चार मेल चार फीमेल ज़्यादा हो रहा है, आपको समझाने के लिए मैं दो मेल दो फीमेल कर देता हूँ, ठीक है। दो मेल है दो फीमेल है, टोटल दो पेयर है समझिए। तो दो पेयर को आपने ब्रीडिंग करवाया, ब्रीडिंग करवाने के बाद एक नंबर पेयर से जितना बच्चा निकला है उसको सेपरेट किया, दो नंबर पेयर के साथ जितना बच्चा हुआ है उसको सेपरेट किया। दोनों पेयर ओ एच एम का ही था, रेड ओ एच एम का। तो दोनों पेयर में से जितना भी मेल फीमेल निकला है दोनों के बीच में अगर ब्रीडिंग करवाते हो, मतलब पेयर नंबर वन के साथ पेयर नंबर टू का ब्रीडिंग करवाते हो, तो उसको इंटर क्रॉस ब्रीडिंग बोला जाता है। मतलब ओ एच एम के साथ ओ एच एम ही ब्रीडिंग करवा रहे हो, मगर पूरा उल्टा जनरेशन से, मतलब उसका जो जनरेशन है वो पूरा अलग है। तो इसी तरीके से अगर ब्रीडिंग करवाओगे तो आपका जितना भी फ्राई निकलेगा वो सब कुछ दोस्तों क्वालिटी भी मेंटेन रहेगा और अच्छा खासा बच्चा भी आपका क्वांटिटी में मिल जाएगा। बच्चों में किसी भी तरीके का वीकनेस नहीं आएगा, बच्चा लंबा जिएगा और क्वालिटी में भी आपका डाउन नहीं आएगा। मतलब टेल लंबा हो रहा है, साइड का फिन छोटा है, या फिर एक आँख पे अंधा होगा, जैसे कि मैंने बोला, ये सब कुछ भी नहीं होगा जैसे कि मैंने बोला उस तरीके से अगर करवाओगे तो। तो जो लोग betta fish फ़ार्मिंग पे कॉमर्शियली आना चाहते हो तो मैं बोलूँगा आप लोग आउटर इंटर क्रॉस ब्रीडिंग करवाओ। इंटर क्रॉस ब्रीडिंग करवाओगे तो सबसे बढ़िया रहेगा। INBREEDING नहीं है ये, ये इंटर क्रॉस ब्रीडिंग है। पहले मैं फिर से एक बार समझा देता हूँ, ये इंटर क्रॉस ब्रीडिंग है। आपको दो प्यार लगेगा, दो प्यार का ब्रीडिंग करवाने के बाद जो फ्राई निकलेगा दोनों को सेपरेटली रखना पड़ेगा। सेपरेटली रखने के बाद बड़ा होने के बाद फिर उनमें से दोनों को ब्रीडिंग करवाना पड़ेगा। उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ गए हो। जो लोग वीडियो को समझ गए हो कमेंट सेक्शन में बोल देना कि हाँ समझ गया, ताकि मेरे को पता चले कि मैं आप लोगों को समझा पा रहा हूँ। क्योंकि बहुत सारे लोग क्या करता है, वीडियो को स्किप कर करके देखता है, स्किप करके देखेगा तो ये वाला वीडियो का एक भी पॉइंट उसको समझ में नहीं आएगा। मैं, मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ही बोल दिया था कि स्किप करके मत देखो। अगर किसी ने स्किप करके देखा है उसको कुछ भी समझ में नहीं आया है। आप जो लोग स्किप करके देखे हो वीडियो को एक बार जाके फिर से देख लो, और जिन लोगों को समझ में आ गया है कमेंट सेक्शन में लिख दो कि हाँ समझ में आया है, येस लिख दो कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो फिलहाल वो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं उम्मीद करता हूँ कि कल से ब्लॉग चैनल पे मैं वीडियो डाल पाऊँगा, क्योंकि दोस्तों आज बहुत ही काम था। आज मैंने पूरा पानी वगैरह चेंज किया है, मछली का बहुत सारा काम था, तो सब कुछ दोस्तों मैंने वीडियो रिकॉर्ड किया है। तो सब दोस्तों वीडियो जो है वो मेरे ब्लॉग चैनल पे आएगा। ऑलरेडी तो वीडियो मैंने पूरा रिकॉर्ड कर लिया है, सिर्फ एडिट करके वॉइस या ऐसे वॉइस देना है, वॉइस दे के डालना है। तो उम्मीद करता हूँ कुछ ही दिन के अंदर, मतलब कुछ ही दिन बोल रहा हूँ, कुछ ही देर के अंदर मैं ब्लॉग चैनल का जो वीडियो है वो एडिट करने के लिए बैठ जाऊँगा। तो वही काम अभी बाकी है, ये वाला वीडियो पे वॉइस तो देना हो गया है। तो ये वाला वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताना। बाकी जो लोग अभी तक ये वीडियो देख रहे हो कमेंट सेक्शन में येस लिख दो ताकि मेरे को पता चले आप लोगों का समझ में आया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।